वचन हुजूर महराज सावन सिंग जी एक, परमात्मा की द्या हो तो सत्संग मिलता है, द्या हो तो गुरु मिलता है, द्या ही हो तो नाम मिलता है, उनकी द्या हो तो शिश्य नाम के कमाई करके परदा खोल लेता है मालिक से मिलने का मार्ग एक ही है उसब के अंदर है और ईश्वर रचित है किसी वली, अवतार, पैगंबर या महात्मा ने उसे नहीं मनाया है हम ना उसे घटा सकते हैं ना बढ़ा सकते हैं और ना ही बदल सकते हैं तीन, कबीर साहिब कहते हैं वस्तु कहीं ढूंड़ाय कहीं कहीं विद्यावे हाथ कहे कबीर तब पाईए जब भेदी लीजे साथ आत्मा और परमात्मा का विशे इतना बारीक और जटल है कि मनुश्य की बुद्धी इस विशे को समझने में अपने आप को बिलकुल असमर्थ पाती है गुरू की सहायता के बिना परमात्मा का मिलना असंबह है हम चोरी ठगी और अन्य बुरे काम करके बाल बच्चों को खिलाते हैं ये तो सोचते नहीं कि जिनके लिए हम करते हैं वे हमारी क्या मदद करेंगे कोई भी हमारे साथ नहीं जाएगा औरत मर जाए उसका पती पास पैठा मूँ देखता रह जाता है या पती मर जाए तो औरत पैठी मूँ देखती रह जाती है जब ये शरीर साथ नहीं जाता तो और क्या जा सकता है बेटे बेटियां धन दौलत हमारा इमान नहीं है हमारा महबूब हकी की सच्चा प्रियत्म एक सत्गुरू है इसका मतलब ये नहीं के इन रिश्टेदारों को छोड़ दें आप इन से काम लें लेकिन हमारा सच्चा प्यार किस के साथ होना चाहिए सिर्फ उसे परमात्मा या गुरू के साथ पांच मनुष्य देह केवल इसलिए मिली है ताकि इस देह में बैठ कर परमात्मा के दर्शन कर सकें और जीते जी ज्यादा से ज्यादा रुहानी तरक्टी करके सच खंड पहुंच सकें इसका हर एक मिनिट करोड रुपए के बराबर है छे जब जिन्दगी का मकसद निश्चित हो जाता है और उसको प्राप्त करने का साधन भी मालूम हो जाता है तो बुद्धिमान व्यक्ति हर अफसर अरफकाश की हर घड़ी से लाव उठाकर अपने लक्ष की और बढ़ने का प्रियत्न करता है साथ काया वही सुन्दर है जिसमें सुरत अपने पती परिपूर्ण कुल मालिक भाव शब्द या नाम के साथ वास कर रही हो चिंता नहीं रहती आठ दुनिया की दौलत प्राप्त करने के लिए तुम लड़ाईयों में जाते हो वो धन बाल बच्चों की सेवा में खर्च करते हो वे बाल बच्चे साथ नहीं जाते अगर इसका दस्मा भाग भी गुरू की सेवा में खर्च करो तो तुम्हारा जन्म सफल हो जाए 9. यह संसार संगर्ष का ख्षेत्र है यहां कभी न शान्ती रही है और न कभी रहेगी ही आज की समस्याओं में से कल की समस्याओं जन्म लेती है जिस संसार में मन और माया का जोर है वहां शान्ती कभी नहीं मिल सकती शान्ती पाने के लिए आत्मा को रूहानी मंडलों की खोज करनी होगी शान्ती की खोज करना हर व्यक्ति का अपना काम है दस दुनिया फकीरों से माया के भोग और पदार्थ मांगती है जबकि फकीरों से हमें उंचे रूहानी मंडलों की यात्रा का तरीका और उस यात्रा के लिए सहायता मांगनी चाहिए जिससे कि हम इस दुनिया की तकलीफों तथा आवा गमन के चक्कर से छुटकारा पा सकें ग्यारा धर्म मनुश्य के लिए हैं मनुश्य धर्मों के लिए नहीं सब गरंत पुस्तके मनुश्य के अंदर से आई हैं हम अंदर नहीं जाते उन भेदों को नहीं पा सकते मनुश्य अपने आप गरंत पुथियों को पढ़ता है और तत्व की व्याक्या भी करता है पस्वयम तत्व से वन्चित रह जाता है बारा प्रतेक इल्म के बारे में मनुश्य जानता है पर अपनी आत्मा के बारे में जिसके सहारे सब विद्याओं की प्राप्ति होती है जिसके आधार पर मन बुद्धी का सब कारोबार चल रहा है वो कुछ नहीं जानता संत कहते हैं कि पराई मजदूरी करके पराई गधे न बनो बलकि अपना काम करो जो आगे आपके काम आए जिने अंदर जाना है परदा खोलना है परमात्मा से मिलना है संतों का अबदेश उन लोगों के लिए है जिने अंदर जाना ही नहीं उनके लिए यह तालीम नहीं है 15. संतों का वास्तव में एक ही संदेश या उबदेश होता है वे कहते हैं हे आत्मा तू अपने असली घर को भूल गई है वो घर सचखन में है और वहाँ पहुँचने का रास्ता शब्द धुन है जो तेरे अंदर है और हम इस रास्ते पर तेरी रहनमाई करेंगे 16. संत मत एक ही करामाद में विश्वास रखता है और वो है अनादी काल से जन्मरण के चक्कर में फंसी हुई आत्मा को आज़ाद करके परमात्मा के साथ मिला देना 17. संत कहते हैं कि भाई तेरे अंदर सुरत है तेरे अंदर ही शब्द है ब्रम पार ब्रम सामा खुद खुदा भी तेरे अंदर है घर में ही सब कुछ होते हुए तू भूखा मरता है जिसके घर में करोड रुपया दबा हुआ हो लेकिन वह बाहर कोड़ी-कोड़ी मांगता फिरे कि आप उसे पागल ना कहेंगे यही हाल हमारा है जरा गोर करके देखो 18 संत महातमा हमें पकार-पकार कर कहते हैं कि ये देश तेरा देश नहीं ये गौम तेरी गौम नहीं ये धर्म तेरे धर्म नहीं तेरा देश सचखंड है, तेरी कौम सत नाम है, तेरा धर्म सत पुरुश है, परंतु जिस तरह मूरी के कीड़े बाग की हवा को पसंद नहीं करते, इसी तरह हम भी लौट लौट कर इस गंदे देश में रहना चाहते हैं। उन्नीस, बिना संतों के रास्ता नहीं मिलता, संत इस दुनिया में परमारत के बादशा हैं, जो कोई सचखंड गया है, संतों के जरीए गया है। बीस, संत जीवों के पाप नहीं देखते, अगर वे हमारे कर्मों की और देखें, तो कोई भी जी उनके पास ठहरने के लायक नहीं है। 21. अगर मनुष्य इस सर्व व्यापी शब्द यानि परमात्मा से लाब उठा सकता, या सर्व व्यापी शब्द यानि परमात्मा सीधे मनुष्य की सहायता कर सकता होता, तो संत महात्माओं को किसी भी समय में जीवों के उधार के लिए मनुष्य देधारन करके उनके बीच जाने की जरूरत नहीं पड़ती लेकिन अगर किसी और समय में महात्मा को देधारण करने की जरूरत थी तो वही जरूरत आज भी है 22. संत अगर चाहें तो अपनी शक्ति दूसरों को भी दे सकते हैं वे वचन, स्पर्श या द्रिष्टी के द्वारा अपनी शक्ति का उपयोग कर सकते हैं 23. जो लोग संतों की हुजूरी में रहते हैं, उनके लिए बड़ी सावधानी से रहना जरूरी है यदि वे संतों पर मनुष्य भाव कभी न लाएं, तो उनका बेड़ा पार हो जाता है 24. संत ये नहीं कहते कि गरेस्ट अच्छा और त्याग बुरा है, बलकि अगर ये त्यागी बने तो पूरा बने अगर त्यागी बन गया फिर गरेस्टियों का आसरा क्यूं? लज़त ना गरेस्ट में है ना त्याग में, लज़त नाम में है, नाम इसके अंदर है अगर एक बार अंदर पर्दा खुल जाए नाम की लज़त आ जाए फिर चाहे गरस्त में रहे चाहे त्याग में पच्चीस संत कहते हैं भाई करनी करो लेकिन सत्कुरू की दया का आसरा लेकर चब्श नाम बड़ी अनमोल चीज है अगर सीस देकर भी मिल जाए तो भी सस्ती है 27 नाम जपने वाले के पास तो यमदूत भी नहीं आ सकते उसके निकट भूत प्रेत और जादू टोना कैसे आएगा 28 जब तक ध्यान शब्द धुन से नहीं जुड़ता तब तक मनुष्य भार ढोने वाले जानवर की तरह काम कर रहा है और उसे कभी भी शान्ती नहीं मिल सकती 29 सिवाए नाम के कोई कर्म नहीं जो बंदनों से आजाद कर सके अगर मुक्ति है तो नाम में है 30 अगर अंदर की लज़त लेनी है नाम का रस लेना है तो शराबों कबाबों दुनिया के भोगों से नफरत करो जितने एशोईशरत है उतने ही दुख जितने भोग उतनी ही बीमारिया 31 हम दुनिया के कामों में 10-12 घंटे बलकि 14 घंटे भी दे देते हैं प्रन्तु नाम की और घंटा दो घंटे भी नहीं लगाते 32 यों तो सारी दुनिया पर मात्मा की बनाई हुई है मनमुक भी उसके बनाई हुए हैं पापी भी उसके बनाई हुए हैं और पुणने आत्माएं भी लेकिन जो नाम की कमाई करते हैं वे उसकी दरगाह में जाते हैं बाकी नहीं तेंटीस शब्द धुन के लिए जितना अधिक हमारा प्रेम होगा उतनी ही अधिक हमें शांती मिलेगी और हमारी रोहानी उन्नती होगी चौँतीस सारे जपों का जप सारे तपों का तप संपूर्ण सयमों का सयम संपूर्ण पवित ताया शुच्टा का निचोड भाव ये कि जो कुछ भी है वो नाम ही है पैंटीस नाम की महमा करने के लिए संतों को लफ्द नहीं मिलते क्योंकि उसका नमूना दुनिया में है ही नहीं हम अल्ला परमेश्वरादी लफ्दों को नाम समझते हैं प्रन्तु लफ्द नाम नहीं दुनिया लफ्दों में ही उलज कर रह गई लफ्द सिर्फ आत्मा को नाम के साथ जोडने के लिए हैं समझाने बुझाने के लिए हैं लफ्द नाम नहीं चछटीस सच्चा कीर्टन यानि शब्द सब के अंदर हर वक्त हो रहा है वो अखंड कीर्टन है सब सो जाते हैं वो नहीं सोता वो अखंड कीर्टन हमारे अंदर है लेकिन वो मिलता नहीं बड़े श्रेष्ट भाग हों तो मिलता है वो गुरू की कृपा से मिलता है 37. यदि साथ द्वीपों और साथ समंदरों का सोना निकाल कर धेर लगा दें और मालिक के प्यारों से पूछें कि सोना लेना है अथवा नाम तो वे कहते हैं कि हमें नाम ही चाहिए 38. मन लज़त का अशिक है और करोड़ों जन्मों से बाहर दुनिया के सुआद लेता आ रहा है ये विशेवेकारों सांसारिक भोगों और पदार्थों का प्रेमी है और उनसे कभी त्रिप्त नहीं होता जब मन नाम की लज़त ले लेता है तब वो गैद हो जाता है मन को वश में करने की सारे संसार के लिए एक ही दवा है यदि कोई उसे नहीं लेता तो ये उसकी अपनी लापरवाही है 49. अगर नौदवारों से निकल कर आगे दस्वी गली में जाएं तो वहाँ ना कोई भाशा है न धर्म वहाँ केवल नाम है जिसे सुनकर काम, क्रोध, लोब, मोवादी वश में आ जाते हैं किसी मजभ, कौम या देश से रागद्वेश नहीं रहता संत उस नाम की महमा करते हैं यदि ये अंतर मुख होकर अपनी सुरत को नाम के साथ जोड ले तो इसका जन्मरन समाप्त हो जाएगा और जन्मों जन्मों से बिछड़ हुई आत्मा परमात्मा से मिलकर सुहागन हो जाएगी चालीस जब तुम इस संसार से जाओगे उस समय तुम्हारे साथ कुछ नहीं जाएगा साथ जाने वाली केवल दो चीजें हैं एक सत्गुरू और दूसरा नाम नाम आपके अंदर है और उसका भेद सत्गुरू से मिलता है एक तालीस गुरू से गुरू मांगो या परमेश्वर गुरू से सचखन के अलावा कोई दूसरी चीज नहीं मांगनी चाहिए बे आलीस गुरू से बढ़कर संसार में हमारा कोई साहयक नहीं गुरू के सिवाए खंडों ब्रमांडों पर हमें कोई नहीं ले जा सकता बस गुरू के तुल गुरू ही है गुरू का नूरी सुरूप इतना मन मोहक होता है उसमें इतनी कशिश होती है कि सुरत अपने आप ही खिंची चली जाती है और उसमें समा जाती है अगर कोई अभ्यासी इसी जिन्दगी में गुरू के नूरी सुरूप का दर्शन कर लेता है तो उसे अपने को भागशाली समझना चाहिए चबालिस गुरू की सबसे उत्तम सेवा ये है कि शिश्य गुरू के उपदेश का पालन करे पैटालिस इस जीवन में पूरे गुरू के मिलाप से बड़ी और कोई बात नहीं है क्योंके गुरू मिलने के बाद जन्मरण के चक्कर में फिर वापस नहीं आना पड़ता च्छे आलिस आंतरिक गुरू सदा आपके साथ है जो भीतरी धर्वाजे पर आपके पहुंचने पर आपका स्वागत करने के लिए बड़ी उटसुकता के साथ इंतजार कर रहा है सेंटालिस जब आप सद्गुरू के नूरी सुरूब के दर्शन कर लेंगे तब आपको गुरू हर जगे नदर आएगा और आपका मन इतना शक्तिशाली हो जाएगा कि दूसरों की कमियों को देखकर उन्हें दोशी ठहराना आपके लिए प्राया असंभव हो जाएगा अर्दालिस गुरू को उनके सेवक अपने बच्चों से भी अधिक प्यारे होते हैं बाल बच्चे तो उनके सांसार एक धन धान दौलत के हकदार होते हैं लेकिन सथसंगी उनकी रूहानी दौलत के हकदार होते हैं नामदान के चुनाव में गुरू कभी भी गरती نہیں करता केवल उन्हीं को नाम मिलता है जिन को मालिक वापिस بोलाना चाहता है और मालिक अपने कुछ चुने हुए जीवों को ही शब्द का भेद देता है पचास गुरू दाता है, मंगता नहीं वो देने को आता है, लेने को नहीं एकावन अजीब कारी गिरी है हवा, मिट्टी, अगनी, पानी और आकाश का पुतला बनाकर इसके अंदर करोड़ों खजाने रखे हुएं हैं, करोड़ों देश, खंड ब्रमांड, बलकि खुद मालिक इसके अंदर रहता है अंदर चड़ो और देखो, कि आकाल पुरुष ने तुम्हारे अंदर क्या क्या रखा है लेकिन हम मन के मुरीद यानि शिष्य हैं, मुर्षद यानि सद्गुरु के मुरीद नहीं अगर मुर्षद के मुरीद बन जाएं, तो आज अंदर परदा खुल जाए संत्मत में गुरु किसी भी जीव के पाप, कर्म और अवगुनों को उसी प्रकार देखता है जैसे एक दोबी कपड़े की मैल को देखता है उसकी नज़र कपड़े पर होती है, मैल पर नहीं उसका लक्ष कपड़े को किसी भी तरह साफ करना है गुरु सर्व प्रथम सत्संग द्वारा जीव को सुधारने की कोशिश करता है अगर ये तरीका असफल रहता है तब निर्धनता, दुख, तथा बिमारी रूपी साबुन लगाता है अगर इन उपायों से भी काम नहीं बनता तो वो शिश्य को दूसरा जन दे देता है और गुरु उस समय तक चैन से नहीं बैठता जब तक कि वो अपने शिश्य को धुरधाम तक नहीं पहुचा देता सत्गुरु तथा शब्द केवल ये दो ही जीव के सच्चे साथी हैं जो कि यहां और इसके बाद भी साथ रहते हैं शेश सभी संबंधी स्वार्थ के संगी होते हैं और उनका प्यार हमें इस दुनिया में वापस लाता है गुरु जैसा शुपचिन तक अपने सेवक के जीवन में आने वाली घटनाओं को देखकर बे परवा कैसे रह सकता है चववन जिस तरह माता चाहती है कि बच्चा जल्दी से जल्दी बड़ा होकर अपने पैरों पर खड़ा हो जाए उसी प्रकार गुरु भी चाहता है कि उसके शिश इसी जीवन में तीसरे तिल में प्रवेश करें तथा शब्द धुन के सहारे इस जन्म में ही उपर के मंडलों में पहुँच जाएं और उन बातों का निजी अनुभव कर लें जो उन्होंने गुरु पर विश्वास करके सही मान ली थी पच्पन इस कल युग में जो दया जीवों पर हो रही है शायद ही किसी युग में हुई हो काम क्रोध में तपते हुए जीवों को सद्गुरु आकर संभालता है च्पन जो परे से परे उन्ची से उन्ची अवस्था अकाल पुरुष की है वो सद्गुरु है वो हमारे अंदर है लेकिन जब तक देह सुरूप में सद्गुरू ना मिले हमें कोई फायदा नहीं सत्तावन गुरू की सर्वोत्तम सेवा शरीर में से सुरत को निकाल कर तीसरे तिल पर एकागर करना है और तारा मंडल, चंदर्मा मंडल तथा सूर्य मंडल को पार करके अंतर में गुरू के नूरी सुरूप का दर्शन करना है अठावन भजन के लिए सत्संग उसी तरह है जिस तरह फसल की रक्षा के लिए बाढ़ सत्संग वो पानी है जिसके द्वारा भजन ताजा और हरा भरा रहता है उनसट सत्संग में लगे रहो, अगर सुलक्ती आग को फूंक मारते रहोगे तो किसी ना किसी दिन बढ़क ही जाएगी साथ अगर संतों के पास रहने और उनकी आग्या का पालन करने का प्रभाव शीगर प्रतीत न हो तो निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी हमारे जन्मों जन्मों के संसकार मन में बरे पड़े हैं जो धीरे धीरे दूर होते जाते हैं ये जन्म जन्मांतरों के संसकार पहले तो दब जाते हैं और फिर धीरे धीरे मिटते चले जाते हैं जब तक ये संसकार पूरी तरह दूर नहीं हो जाते मनुश्य को संतों की सेवा में लगे रहना चाहिए और विश्वास रखना चाहिए कि ये संसकार एक दिन अवश्य दूर हो जाएंगे अंदर के संसकारों को धोने के लिए समय की आवशिक्ता होती है ये जल्दबाजी का काम नहीं है 61 गुरू का मिलाप गुरू का सत्संग नाम का मिलना और नाम की कमाई करने का मौका मिलना उंचे भागी का नतीज़ा है अगर गुरू भी मिला सत्संग भी मिला नाम भी मिला लेकिन कमाई ना की तो कोई फायदा नहीं 62 साध संगती के बराबर दुनिया में और कोई संगती नहीं है इसमें आकर शराबी शराब छोड़ देते हैं, कबाबी कबाब छोड़ देते हैं, चोर चोरी छोड़ देते हैं, दुराचारी दुराचार छोड़ देते हैं, इसलिए परमेश्वर के पास यदि कोई बख्षने का या अपने साथ मिलाने का जरीया है, तो साध संगती है 63. संतों का एक एक वचन करोड करोड रुपे का होता है हमें चाहिए कि जो कुछ सुने घर आकर उस पर विचार करें लेकिन हमारी क्या हालत है इस कान से सुना उस कान से निकाल दिया सत्संग में गए और पल्ला जाड़ कर चले आए जैसे गए वैसे ही खाली वापस आ गए 64. अगर अभ्यासी सुख दुख की सांसारे खटनाओं से विचलित हो जाता है और अपनी एकागरता खो देता है तथा सुख दुख का अनुभव करता है तो इससे ये साफ जाहर है कि सत्संग का भी उसके उपर असर नहीं पड़ा है 65. सत्गुरू के अंदर सत्प्रकट है उसकी संगती का नाम ही सत्संग है जहां सत्गुरू सत्का उपदेश देता है वहाँ जाने पर आत्मिक रंग जड़ता है जब जलके सरोवर के किनारे बैठने से शीतल था और अगनी के पास बैठने से गर्मी आती है तो रूहानी बादशाहों के पास बैठने से उनका रंग क्यों नहीं चड़ेगा 66. बाहर के तीर्थों में सनान करने से शरीर की मैल उतरती है मन की मैल नहीं उतरती सच्चा तीर्थ नाम है वो मनुश्य के अंदर है मन की मैल तो तभी उतरती है जबकि ये अंदर जाकर उस सच्चे तीर्थ में सच्चे अमरित सर में सनान करे सड़सट अगर कोई इस दुनिया में खुशी खुशी मरता है तो केवल शब्द का अभ्यासी ही बाकी दुनिया के लोग बादशा से लेकर गरीब तक रोते हुए ही जाते हैं अड़सट सिम्रन तो बहुत से लोग करते हैं किन्तु सच्ची मेहमा तो उनकी है जो निशकाम सिम्रन करते हैं उनहत्तर जो कुछ पूरा गुरु हुक्म दे वही भजन सिम्रन है सत्तर जिस प्रकार हमारे लिए घर के सब कारे आवश्यक हैं इसी प्रकार मालिक का भजन भी जरूरी है इसलिए सौ काम छोड़ कर भी मालिक का भजन कर लो एकत्तर मुप्ति के तीन साधन है सिम्रन, ध्यान और धुन इन तीनों में से हर समय एक ना एक सत्संगी के अंदर जरूर होना चाहिए बहत्तर कैसी भी समस्या क्यों न आ जाए कैसे भी हालात क्यों न हो भजन में कभी भी नागा नहीं करना चाहिए 73 भजन करना जवानी की मौत मरना है ये कायरों और कमजोरों का काम नहीं रातों को जागना, कम खाना, कम सोना हर तरह की तकलीफ को सहना, मन को च्छाओं से मोड़ना ये सब कोई आसान काम नहीं ये सब तभी होगा, जब दिल में सद्गुरू के प्रेम के सिवाए और कोई प्यार बाकी न रहे 74 जितनी जल्दी भजन सिम्रन करेगा, उतनी जल्दी पहुँच जाएगा जितनी सुस्ती करेगा, उतनी ही देर बाद जाएगा 75 अगर सत्संगी का विश्वास अटूट और अटल है और वो प्रति दिन भजन में समय देता है और उसे कोई सांसारिक इच्छा नहीं है, तब कोई भी ऐसी शक्ती नहीं है, जो उसे संसार में वापस लाए 76 किसी को कभी अपनी आध्यात्मिक उन्नती से संतुष्ट नहीं होना चाहिए, सिम्रन करने तथा शब्द धुन सुनने की भूख हमेशा बनी रहनी चाहिए 77 आमदनी का दस्वा भाग निकालना सरल है, तनका आई ये और दस्वा भाग निकाल दिया, पर समय का दस्वा भाग देना कठिन है, धाई घंटे अभ्यास करना शिश्य का कर्तव्य है, अगर अधिक समय देगा, तो अधिक फल मिलेगा 78 बीमारी भजन में बाधा डालती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम लोग कोशिश करना छोड़ दें, शब्द धुन बीमारी के समय बंद नहीं होती, भजन करना और शब्द धुन सुनना आत्मा का काम है, और आत्मा कभी बीमार नहीं होती, रोग शरीर को ही लगता ह वास्तव में बीमारी के समय परमात्मा की विशेश क्रिपा होती है शब्द धुन अधिक स्पष्ट हो जाती है अगर बीमारी के समय आसन लगा कर बैठना संभव नहीं हो तो लेट कर ही सिमरन्य ध्यान करना चाहिए 89 भजन में किसी न किसी वज़े से नागा होने पर अगर सच्चा पश्चा ताप हो तो ये अपने आप में एक तरह का भजन है इस प्रकार की भावना से मन अंदर की और जुका रहता है लेकिन भजन के लिए समय निकालने का प्रयत्म करना चाहिए अभ्यास में नागा न करें अभ्यास में बिताये गए हर क्षण की गिनती होती है 80 जिसे सिमरंद से प्यार नहीं उसे गुरू के इश्च की अभी हवा तक नहीं लगी जबानी जमा खर्च से मालिक नहीं मिलता ये तो करनी का मार्ग है जो सिर नहीं दे सकता वो परमात्मा को भी नहीं पा सकता जब तक इस दुनिया का प्यार नहीं चूटता सद्गुरू का प्यार जागे भी कैसे 81 बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि अगर भजन सिमरंद करें तो दुनिया के काम रह जाते हैं मैं कहता हूँ कोई हर्ज नहीं होता करके देख लो भजन करना अपाहिजियों और कायरों का काम नहीं ये सूर में और बहादुरों का काम है 82 गरंत पोतियों में रूहानी नजारों का जिक्र है नजारे नहीं हैं वे आपके अंदर हैं जिस तरह उन महात्माओं ने अपने अंदर देखे उसी तरह जब आप परदा खोल कर अंदर जाएंगे तो आपको भी नजारे मिलेंगे और परमात्मा भी मिलेगा हम लोगों के ब्याग के गीत गाते हैं अपना ब्या नहीं करते यानि हम लोगों की कमाई का जिक्र करते हैं आप कमाई नहीं करते लेकिन जब तक हम कमाई करके अंदर ना जाएं शांती नहीं मिलती तिरे आसी भजन बंदगी का संबंद मन और आत्मा के साथ है शरीर से नहीं शरीर से काम करते रहिए और मन को भजन में लगाए रखिए एक मशीन पर काम करने वाला कारीगर अपना काम भी करता रहता है और साथ साथ गाता भी रहता है 84 आपका काम आपको ही करना है किसी और को नहीं करना अगर नाम लेकर 50 साल बैठे रहो कुछ नहीं बनेगा इसके विपरीत अगर नाम लेकर आठ दिन कमाई करो तो फाइदा हो जाएगा चाहे इस जनम में करो चाहे अगले जनम में करो लेकिन करना पड़ेगा 85 हमें एक दिन संसार छोड़ना है अगर हम प्रेमी और आग्याकारी शिश्य हैं और इस जीवन काल में ही आगे के सफर की उचित तैयारी कर लेते हैं तो हमें मौत के समय कश्ट नहीं उठाना पड़ता 86 सुरत शब्द योग का भ्यास करने से शारीरिक और मानसिक ठकावट कम होती है नाम मिलने के बाद अगर कोई अभ्यासी हिदायत के मताबिक एक घंटा भी भजन करता है तो उसका बाहर भटकता मन निश्चल हो जाता है नाडियां शान्त हो जाती है और रिदे की धडकन भी कई दर्जे कम हो जाती है 87 जो मनुष्य भक्ति भाव की और आ जाता है उसका सब भै दूर हो जाता है चाहे वो कितना ही गुनागार क्यों न हो 88 नाम का सिमरन और ध्यान आत्मा का भोजन है आत्मा को उसका भोजन अवश्य देना चाहिए जिस प्रकार तुम शरीर के लिए शरीर की खुराक नियम पूर्वक लेते हो उसी तरह चाहे घर में रहो या सफर में आत्मा को भी रूहानी खुराक वश्य दो कभी लापरवाही न करो 89 जितने स्वाद उतने दुख जितने भोग उतनी बीमारियां जितनी आशो इश्रत मेफिलें उतनी ही चिंताएं जो भजन करते हैं उनके दिलों में भक्ती, प्रेम, दीनता और शान्ती होती है जब ध्यान तीसरे तिल में जाता है तो गुरू के साथ प्रेम पूर्ण बाते होती है ध्यान की एकागरता हो जाती है और घंटे की धुन सुनाई देती है वो अवस्था अनोखी है जिसका वर्णन जबान नहीं कर सकती एक्यानवे यदि कोई सिम्रन की सहायता से उपर जाकर अंतर के पट नहीं खोलता तो वो मनुष पशु तुल्य है बानवे प्रेम करने से हृदे ध्यान करने से आँखें और शब्द सुनने से कान निर्मल होते हैं तथा मन में इतनी शक्ती या निडरता होनी चाहिए कि अगर सारी दुनिया का सामराज्य भी मिल जाए या चला जाए ये फिर भी नहीं डोले चौरानवे दो चीजों की जरूरत है एक विरह, प्रेम और शौक दूसरी मेहनत अगर मेहनत है प्रेम नहीं या प्रेम है मेहनत नहीं तो कोई लाव नहीं पिच्चानवे यदि प्रेम आ जाए तो जितने जब तब दानपुन्य, तीर्थ, मूर्ति, मंदिर वेद शास्त्र का पठन-पाठनादी की जो भी क्रियाएं हैं सब उस प्रेम पर नियोच्छावर की जा सकती हैं इन में से कोई भी वस्तु प्रेम की बराबरी नहीं कर सकती च्यानवे जैसे रात दिन एक साथ एक जगए नहीं रह सकते उसी तरह काम और परमात्मा का प्यार दोनों एक रिदे में नहीं रह सकते सथानवे शब्द ही एक मात्र सार वस्तु है शब्द ही ग्यान है शब्द ही सत्य है लगातार कोशिश प्रेम और विश्वास दोरा इसे प्राप्त किया जाता है ये ना पैसे दे कर खरीदा जा सकता है और ना ही मांगने से बिल सकता है निस्वार्थ शुद्ध प्रेम ही इसकी कीमत है अठानवे जिस समय गुरू के प्रेम का रंग चड़ता है तो जबान बंद हो जाती है बाहर की आँखें बंद हो जाती है मन शानत और स्थिर हो जाता है और सुरत गुरू के चड़नों में लीन हो जाती है परन्तु ये रंग चड़ाने के लिए कपड़ा साफ होना चाहिए निन्यान में प्रेमी प्रेम के मार्ग पर चलते हुए एक मिनट के लिए भी आराम नहीं ले सकता इस बेचैनी या बे आरामी में जो खुशी या आराम है वो प्रेम पत का दीवाना या गुर्मुक्षी जान सकता है मनमुक्ष नहीं जान सकता सौ हे जीव सुन्दर या खुबसूरत शरीर अपना है या दूसरों का इनके भुलावे में ना आ गोरी हों या काली ये सब मिट्टी की मूर्तियां है चाहे तू बाहर से गोरा है या काला शरीर का ख्याल न कर ये तो एक कपड़ा है जो यहीं से लिया है और यहीं छोड़ जाना है तू उंचा प्रेम पैदा कर उंचा इश्क पैदा कर 101 जिस तरह मचली और पानी का प्यार है मचली पानी से निकली और तडब कर मर गई चाहतक स्वाती बूंद का आशिक है नदी, कुएं, पोखर पानी से भरे हुए है वो प्यासा मर जाएगा लेकिन ये पानी नहीं पिएगा वो जब भी पिएगा स्वाती बूंद ही पिएगा इसी तरह जो गुरू का शिष्य है, उसका धर्म है कि वो नाशवान दुनिया और उसके सामान के साथ प्यार न करे बलकि गुरू के साथ प्रेम करे जब शिष्य का गुरू के साथ पूरा प्यार हो जाएगा तब अंदर परदा खुलेगा रूह उपर जाएगी वरना नहीं जाएगी लेकिन ये कहता है कि बातों से ही परदा खुल जाए ये हो नहीं सकता 102 जब तक अंदर परदा नहीं खुलता गुरू के साथ पूरा प्यार पूरा भरोसा नहीं होता अगर गुरू के साथ प्रेम हो जाए तो ये जीव कुन्दन हो जाता है संतमत प्रेम का मजमून है जान कुर्बान करने का मार्ग है ये चीज बातों से नहीं मिलती बलके कुर्बानी से मिलती है ये मेहनत की चीज है कुर्बानी की चीज है एक सुचार जो मनुष्य संसार के सुखों में रमे हुए हैं उनका प्रेम शरीर और शरीर के संबंधों के विश से भरा हुआ है उनका प्यार आपको शुद्ध प्रेम की लगन नहीं दे सकता दुनिया के रंग में रंगी उनकी प्रीती आपको दुनिया के रंग में रंग देगी मालिक के रंग में कभी नहीं संतजनों के अंतर में परमात्मा के लिए शुद्ध प्रेम होता है यदि आप उनके साथ प्यार करेंगे तो आपके अंतर में भी परमात्मा का प्रेम जाग उठेगा एक सुपांच जिस तरह जब तक कोई धातू पिखल ना जाए उसे साचा स्विकार नहीं करता इसी तरह जब तक जीव के अंदर पूरी विरह तड़प, पूरा प्रेम प्यार ना आ जाए सद्गुरु परदा नहीं खोलता एक सुचे सारा संसार दुखी है और सुख की प्राप्ती के लिए उपाय कर रहा है लेकिन किसी को सुख की प्राप्ती का सही तरीका नहीं मिला सुख की प्राप्ती का सही उपाय संतों के पास है ये ढूनता है मंद्रों, मस्जिदों, मूर्तियों में सुखिस के अंदर है, ये ढूनता है बाहर, मिले कैसे एक सुसात असली रास्ता मनुष्य के अंदर है लेकिन काल ने बाहर ही बाहर किसी को जप में लगा दिया है तो किसी को तप में कोई कीलों पर सोता है, कोई सोता ही नहीं, कोई पानी में खड़ा रहता है, तो कोई धूनी जला कर बैठा है, चार आग चारू तरफ, पांचवा सूरज, पांच आग में जल रहा है, उससे जाकर पूछो, भले मानस, तेरे अंदर पांच आग हैं, काम, क्रोध, लोब, मोह औ और अंकार, जिसमें सारा संसार जल रहा है, पहले उन से बचने का उपाय तो कर, सारी दुनिया भूली हुई है, एक सो आट, जो महात्मा हमारे जमाने से पहले गुज़र चुके हैं, यद्द्पी वे अपने समय के पूर्ण महात्मा थे, फिर भी वे हमें कुछ लाभ नही नहीं दे सकते, यही संसार में बड़ी भूल है, कि लोग पुराने वक्त के महात्माओं की टेक बांद कर, जीवित सद्गुरू की खोज नहीं करते, एक सुनो, आत्मा मन के द्वारा गुमरा है, मन इंद्रियों द्वारा और इंद्रियां विशे भोगों द्वारा गुमर विशे भोग इंद्रियों को वश में रखते हैं, इंद्रियां मन को वश में रखती हैं, और मन आत्मा को वश में रखता है, इस प्रकार ये सिलसिला उल्टा हो गया है, चाहिए तो ये था, कि इंद्रियां भोगों को वश में रखती हैं, मन इंद्रियों को वश में रखत और आत्मा मन को कितने दुख की बात है कि आत्मा जो सचखंड की रहने वाली तथा सतनाम की राजकुमारी है इंद्रियों की दासी बनकर बुरी तरह विशे वासनाओं में फंसी हुई है 110 मन सबसे अधिक शक्तिशाली चालाक और धूर दुश्मन है आप मन की बात कभी नहीं सुनिये और इसे सदा गुरू के हुक्म के अधिन रखने की कोशिश कीजिए आप जितनी अधिक इसकी चौकीदारी करेंगे उतनी ही अधिक रूहानी अभ्यास में तरक्की होगी 111 मन मेला है बे इमान है हमारा दुश्मन है हमें अंदर नहीं जाने देता हम इसके साथ प्यार किये बैठे हैं जो दुश्मन के साथ प्यार करेगा उस सुखी कैसे हो सकता है 112 जब तक मन आंतरिक रस का स्वाद नहीं लेता इस जैसा कोई दुश्मन नहीं और जब इसको चक लेता है तब इसके जैसा कोई वफादार नौकर नहीं 113 जंगली जानवर भी एक शान्त मन के सामने शान्त हो जाते हैं 114 मन हमारा शत्रू है ये किसी ना किसी बहाने सदा हमें अपने मार्ग से भटकाने की कोशिश करता रहता है सभी परिस्थतियों में मन के विरुद संघर्ष जारी रखना चाहिए 115 रूह मन के वश में है हम पर मन और इंद्रियों का जहर चड़ा हुआ है जिस तरह नशे में चूर शराबी किसी की बात नहीं सुनता हम भी मन के भोगों के जहर के प्रभाव के कारण महात्मा की बात नहीं सुनते फिर माले कैसे मिल सकता है 116 संत मत में असफलता नाम की कोई चीज नहीं है वो आत्मा जो शब्द धुन से अपना संपर्क बनाए रखती है देर सवेर अपने घर अवश्य पहुँचेगी 117 गुरू के लिए किसी आत्मा को उपर ले जाना मुश्किल नहीं लेकिन पूरे भजन के बिना उस आत्मा को उपर ले जाने से आत्मा को कश्ट होता है एक रेश्मी कपड़े को जो काटेदार पौदों पर फैला हुआ है अगर एका एक खीचा जाए तो वो फटकर टुकड़े टुकड़े हो जाएगा उसी तरह आत्मा जो कर्मों के काटों में फंसी हुई है और शरीर के रोम रोम में फैली हुई है वो गुरू के प्यार से धीरे धीरे निर्मल होती है गुरू की दया और शब्द की कमाई से आत्मा इन कर्मों के कांटों से निकल कर धीरे धीरे शरीर के रोम रोम से सिमट जाती है 118 देखो ये आत्मा किस मुसीबत में फसी है कहां ये आत्मा वैदहूला शरीक सत्पुरुष की अंच अमरे रब्बी जिसने सत्पुरुष की प्यारी बनना था सत्पुरुष में समा कर सत्पुरुष बनना था आज कहां धक्के खा रही है 119 शब्द थुन चुम्बक की तरह आत्मा को खिंचती है अगर आत्मा के उपर मन और माया का जंग न लगा हो तो आत्मा बंदू की गोली के समान उपर चड़ जाती है ये जंग सिम्रन द्वारा छुड़ाया जा सकता है 120 बहुत सी ऐसी रूहें हैं जिनोंने नाम तो लिया हुआ है लेकिन कमाई नहीं करती है उन्हें मन अंदर नहीं जाने देता वे बाहर ही हाय हाय करती है विचार करें जब आप दुनिया के काम करते हैं पेट के लिए रात को समय असमय जाकते हैं तोपों के सामने खड़े होते हैं तो क्या भजन ही ऐसा कठन है जो नहीं हो सकता असली बात ये है कि मन आपका दुश्मन है जो भजन नहीं करने देता मगर यदि कोई दुश्मन का कहना माने तो क्या वो जीने देगा कभी नहीं एक सो इकीस जब आत्मा इस संसार में आती है तो इसे हम जीव का जन्म दिन कहते हैं पर वास्तर में वो आत्मा स्थूर शरीर रुपी कबर में गैद हो जाती है इसलिए ये कहना ज्यादा उचित होगा कि ये जीव आत्मा का मौत का दिन है जब जीव संतों की शरण में आता है नाम पराप्त करता है और नाम से रिष्टा जोड़ता है तब आत्मा शरीर रुपी कबर से बाहर निकलती है इसलिए ये कहना उचित होगा कि संतों से नाम की बक्षिश पाने के बाद उसका जन्म या पुनर जन्म हुआ है नाम लेने का दिन ही जीव का असली जन्म दिन है 122 कोई भी जीव जो मन और माया के अधीन है कर्म किये बिना रह नहीं सकता और कर्मों का नियम जैसा बो वैसा काटो उस पर लगू रहता है जितने अधिक कर्म कोई जीव करता है उतना ही अधिक जन्जाल बढ़ता जाता है जैसे जब कोई पक्षी जाल से निकलने के लिए संगर्ष करता है तब वो और अधिक खुलचता जाता है 123 123. दुनिया का काम करते हुए अपना काम, यानि भजन सिम्रन भी करते जाएं, जो की हमारे साथ जाएगा. इसके विपरीत, दुनिया के जितने भी काम करेंगे, वे यहीं रह जाएंगे. 124. सिवाय गुरु की भक्ति के सब कर्म जन्मरन का कारण हैं, आवा गमन का चक्र हैं. 125 बीमारी कर्मों के कारण होती है ये हमारे बुरे प्रारब्द कर्मों के कारण होती है और हमें प्रसंद होना चाहिए कि बीमारी के द्वारा बुरे कर्म कट रहे हैं बीमारी से कर्मों का बोज हलका होता है और कर्ज चुकता होता है 126 पुन्य और पाप दोनों ही आत्मा को इस संसार में गैद रखने के लिए जंजीरे हैं और दोनों ही काल की उस योजना का भाग हैं जो उसने आत्मा को इस जगत में पसाय रखने के लिए बनाई है 127 शिश्य की संसारिक तरक्टी व्यापार में सफलता और असफलता उसके कर्मों के नुसार होती है जंज से पूर्फी उसकी जिंदगी की राह निश्चित हो जाती है उसने जितने सांस लेने हैं जितने ग्रास खाने हैं जितने कदम चलना है दुख और सुख, अमीरी और गरीबी, सफलता और असफलता, ये सभी पहले से ही निश्चित होते हैं प्रारब्त सचमुच बलवान है, इस से बचने का कोई उपाय नहीं है हाँ, भजन के द्वारा आत्म शक्ति इतनी प्रबल हो जाती है, कि सत्संगी दुख या सुख महसूस ही नहीं करता 128 ये संसार के पदार्थों का मोही है, जो हमें बार-बार नीचे खींच लाता है, और जन्मरण के चक्कर में डाल देता है संसार में रहो, पर संसार के न बनो, अपने सब कारे करो, पर निरलिप्त मन से 139 धार्मिक और नेक जीवन व्यतीत करना एक बात है, और पूरे गुरु का मिलना दूसरी ही बात है इन दोनों के बीच कोई तुलना नहीं है, ये दोनों अलग-अलग बाते हैं नेक जीवन वाले धार्मिक लोगों को भी अपने नेक कर्मों का फल मिलेगा, किन्तु उस फल को लेने के लिए उन्हें संसार में वापसाना होगा 130 मांस, अंडा तथा शराब जहर हैं, इसलिए इनके इस्तिमाल से नुकसान होता है आप खुद ही अंदर जाकर देख लेंगे कि ऐसी चीजों के इस्तिमाल करने वालों को कैसे कश्ट भोगने पड़ रहे हैं भले ही वे सत्संगी हों या गहर सत्संगी 131 मांसाहार मनुष्य के दिल को सخت और जीवों के प्रतीकरूर वर निर्देई बनाता है ये देया और करुणा की भावनाव को नश्ट कर देता है और रुहानी चड़ाई में बादा डालता है 132 जो लोग परमात्मा को प्यार करते हैं और उससे मिलना चाहते हैं वे किसी जीव की हत्या नहीं करेंगे जानवरों का मांस खाने से इनसान जानवरों की श्रिणी में आ जाता है और वो जानवर सा ही बन जाता है 133 मैं ये कह देना चाहता हूँ कि मां सित्यादी का भोजन बले ही एक लुकवा ही क्यों ना खाय जाए आध्यात्मिक उन्नती में बाधक है खाने की तो बात छोड़िये जो जीवों को मारने में मदद भी करते हैं वे भी दोशी हैं आपका कहना है कि अंडे खाना उतना बुरा नहीं है जितना की दूसरों का दिल तोड़ना दोनों ही बुरे हैं लेकिन एक टूटा हुआ दिल प्रेम द्वारा जोड़ा जा सकता है किन्तु वो जीव जिसे मार दिया गया है जीवित नहीं किया जा सकता 134 अगर हम सत्गुरू का भाणा माने तो हमें कोई दुख नहीं होगा अगर परिवार पानी में बह जाए सत्गुरू का भाणा अगर धन जाता रहे तो सत्गुरू का भाणा गरज ये कि बीमार रखें सत्गुरू की मर्जी राजी रखें तो उनकी मर्जी 135 उंचे से उंचा भजन उंचे से उंची रहनी और मालिक की बड़ी से बड़ी क्रिपा क्या है ये कि हम उसके हुप में रहक कर उसका भजन करें वो चाहे दरदर भीक मंगाए चाहे राज कराए नंगा रखे, भूखा रखे हम उसके भजन को न चोड़ें और राजी बारजा रहें उसकी मौज में प्रसंड रहें अगर इस अवस्था में आ जाएं तो कोई दुख नहीं 136 बड़ी बात तो ये है कि गुरू के हुक्म को और मन के हुक्म को सामने रखो फिर देखो मन किदर जाता है अगर गुरू के हुक्म पर दिड़ रहो तो समझो के मन को जीत लिया अगर मन के वश में आ गया फिर समझो हार गया लेकिन ऐसा कहना आसान है रोज रोज मन की तरंगों को देखते रहो जिस मनुष्य ने मन की चौकीदारी कर ली वो महात्मा बन गया 137 भजन सिमरन चाहे थोड़ा ही हो गुरू का प्यार पूरा पूरा होना चाहिए शिश्शी को चाहिए कि अपने आप को सद्गुरू के हवाले कर दे वे जो हुक्म दें उसका पालन करे उसमें मन दखल न दे 138 शिश्श सद्गुरू की रजा के आगे ऐसे सिर्नवा देता है जिस प्रकार एक मुर्दा सनान कराने वाले के आगे मिट्टी के धेर के समान पड़ा रहता है 149 लालची मनुष्य तरश्णा के कारण ना तो कमाई हुई दौलत को भोग सकता है और ना ही उसको त्याक कर त्रिप्त हो सकता है वो गुप तगनी में जलता रहता है सच बात तो ये है कि दौलत हमारे इस्तेमाल के लिए है 140 मेहनत से कमाई हुए धन से खरीदी हुई सबजी और अनाजादी से सात्विक भोजन तयार करना चाहिए खाना बनाने वाला भी सात्विक सभाव का हो उस सात्विक सभाव का असर भोजन और उसके खाने वाले पर होता है ऐसे आहार के खाने से मन शान्त होगा और चित मालिक की याद में रहना चाहेगा 141 कड़वे वचन सबसे बुरे हैं इनके कारण सेंक्ड़ो लड़ाईयां हुई जगड़े हुए कोई बिरला गुर्मुक ही कड़वे वचन सेहन कर सकता है कबीर साहब कहते हैं बोल उ कुबोल उ साधू सेहे अवर्त साहा न जाए किन्तु गुर्मुक के वचन जल के समान शीतल होते हैं जब भी बरसेंगे अमरित के समान प्रभाव डालेंगे एक सुबह अलीस हमारे अंदर ये शक्ति होनी चाहिए कि जब चाहे मन संसारे काम करे और जब चाहे ये स्थिर हो जाए इच्छा अनुसार शरीर के अंदर बहार आ जा सकें जब इस संसार में काम करना चाहें तब इस शरीर में वापस आ जाएं और जब हम उपरी मंडलों में काम करना चाहें तो इस शरीर में से सिमट कर उपर उठ चाएं। 143 इच्छा ही दुख का कारण है और वही आदमी वास्तम में निर्धन है जिसके अंदर अत्रिप्ट इच्छाएं मौजूद हैं। जो इच्छाओं से रहित है वो शेहन्शाह है। 144 ये संसार मोह माया से भरपूर एक सगनवन है जहां पर बहुत घनी आबादी है और सभी अपनी अपनी राभ भूल कर बिना किसी मकसद के जन्मों जन्मों से भटक रहे हैं। 145 जीवात्मा का अपने आपको मालिक से अलग समझना ही हौमे यानि एहम है। 146 मालिक का भक्त हमेशा अपनी हक हलाल की कमाई से गुजारा करता है। गलत तरीकों से कमाया हुआ खाना मन को प्वित्र बनाता है और अभ्यास में बड़ी रुकावटें डालता है। 147 सब मनुष्यों का आपस में रुहानी संबंद है जिसे कोई शक्ती तोड़ नहीं सकती। धार में क्रीती रिवाजों आदी में भेद है पर रुहानियत की मूल बातें सब की एक सी हैं। 148 अगर लोहा ही खोटा है तो पारस क्या करें। इसी प्रकार यदि शिश्य का अरदे मेला है तो गुरू क्या करें। 149 कोई एक कौम का हो या दूसरी का, एक देश का हो अथवा दूसरे देश का, सब एक ही मालिक के बच्चे हैं तथा एक ही बाग के रंग बे रंगे फूल हैं। 150 काल से मतलब वक्त या मौत नहीं है, काल वो ताकत है जो की त्रिलोकी का प्रबंद कर रही है, और ये ताकत सत्पुरुश के अधीन है। 151 मनुष्य रातों को जाग सकता है, बंदूक की गोली के आगे खड़ा हो सकता है, इसी प्रकार कम खाना, कम सोना आसान है, लेकिन गुरू की शरण में आना बहुत कठन है। एक मनुष्य को परमात्मा कहना बड़ी मुश्किल बात है। 152 अंदर जाने के लिए कह तो क्या, कह की भी जरूरत नहीं, बलकि मैं तो ये कहूंगा, कि आलिम फाजल इतनी जल्दी अंदर नहीं जा सकते, जितनी जल्दी के अनपड अंदर चले जाते हैं। मेरा अनपव है, कि अनपड़ों को जब तवज्जो दी, तो जट ख्याल अंदर चला गया। 153 किसी का दिल दुखाना महापाप है। एक मुसल्मान फकीर अपने शिश्शी को कहता है, शराब पीना पाप है, लेकिन मैं तुझे बख्ष दूँगा। काबे में आग लगाना पाप है, लेकिन ये भी तुम को माफ कर दूँगा। लेकिन अगर किसी का दिल दुखाया, ये माफ नहीं करूँगा। 154 155 156 166 168 168 168 168 168 169 179 159 सब्सक्राइब 159 168 178 168 169 168 169 161 169 168 168 169 169 161 168 169 157. आंत्रिक आनंद ना खरीदा जा सकता है और ना मांगने से ही मिल सकता है मेहनत कीजिए, अपनी चेतना को समेट लीजिए, उपर जाईए, आपको ये मिल जाएगा 158. सच्छे आनंद का भंडार मनुष्य के अंदर है 169. जब आप अग्यानता का परदा चीर कर, यानि नौदवारों को छोड़ कर उपर की और जाते हैं तब संसार का सुख वहां के आनंद के मुकाबले में बड़ा ही तुच्छ और नीरस प्रतीत होता है 160. दुनिया के लोगों का बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा है जो परमार्थ तो कमाना चाहता है लेकिन लोक लाज दुनिया के संकोज के कारण संत महात्माओं के पास नहीं जाता उनका सत्संग नहीं सुनता इसका मतलब ये है के वो दुनिया को बड़ा मानता है और परमार्थ, सत्गुरू और परमेश्वर को छोटा 161. इंसान कमजोरियों का पुतला है और इन कमजोरियों का घ्यान होना तब शुरू होता है जब सुरत शब्द योग का भ्यास शुरू किया जाता है कमजोरिया नाना प्रकार की रूप में सामने आने लगती है और एकागरता में विगन पहुँचाती है परन्तु गुरू की कृपा और शब्द की शक्ती से इन पर काबू पाया जा सकता है सुरत शब्द के अभ्यास से इन कमजोरियों की जगा एक नई शक्ती जन्म लेती है और इंद्रिया वश में आ जाती है फिर इंसान को इस दुनिया में अंधे की तरह भटकना नहीं पड़ता 162 संत जानते हैं कि इंसान बहुत निर्बल है वे इसे धीरे धीरे बलवान बनाते हैं वे पहले जीव को नाम के संपर्क मिलाते हैं उसके अंदर एक छोटी सी चिंगारी जला दी जाती है जीव इस पर कुछ ध्यान देता है समय बीतता जाता है कुछ तो ठोकरों यानि बीमारी, परिवार में मृत्यू, रुपे का भाव, मानिज़त को ठेस के कारण कुछ उम्र के कारण, कुछ सत्संग के द्वारा कुछ प्रारब्द कर्मों के भुक्तान हो जाने के कारण और कुछ नामभक्ती के द्वारा उसका ध्यान धीरे-धीरे दुनिया से हटता जाता है इस तरह वे अपने जीवन के अंत तक उपर तरक्ती करने और नाम के साथ पूरी तरह चुड़ने के लिए तैयार हो जाता है 163 रोह रूपी तोता, शरीर रूपी पिंजरे में बैठा हुआ दुनिया की बोलियां बोलता है जब ये अंदर तवज्जो देगा अंदर शब्द का अमरित पिएगा मन इंद्रियां वश में आ जाएंगी ये पिंजरा तूट जाएगा और तोता सदा के लिए मुक्त हो जाएगा 164 पवित्र आचरण ही आध्यात्मिक महल की नीव है जब तक हम भोगों के गुलाम है तब तक परमार्त के बारे में बातें धोखा हैं चुमबक चमकते होए लोहे को अकरशित करेगा ना कि जंग लगे होए लोहे को 165 हमेशा याद रखें के मृत्यू हमारी और बढ़ रही है और हमें एक-एक सांस का हिसाब देना पड़ेगा 166 प्रेमी का प्रीतम से प्रेम इसी में है कि वो उसकी रजा और हुक्म में कोई आना कानी ना करे 166 सच्ची भग्ती और वहेगरू यानि परमेश्पर की प्राप्ती मनुष्य जन्म में ही हो सकती है 168 जब जीव नाम रूपी अमरित को पियेगा तब वो मैं मैं नहीं करेगा बलकि तू ही तू ही कहेगा ये अमरित हर एक मनुष्य के अंतर में बरस रहा है ये अमरित सदाचारी पुरुष्यों के अंदर ही नहीं बलकि चोरों, ठगों, बदमाशों और पाप करने वालों के अंदर भी है वो अमरित माया पी जाती है, काम करोध पी जाते है 169 रूह मालिक की अंश है सभी जीव एक ही नूर से उपजे हैं तथा उसी का नूर सब के अंदर चमक रहा है फिर इन में कौन बुरा है और कौन भला जुज और कुल, अंश और अंशी में कोई भेद नहीं है 170 हर तस्वीर के दो पहलू होते हैं एक अगला और दूसरा पिछला अगर सामने से देखें तो तस्वीर बहुत सुन्दर और आकरशक दिखाई देती है परन्तु यदि पिछली ओर देखें तो खाली कागज और गटा है इसी प्रकार अगर दुनिया को खाते पीते एशो इश्रत करते देखें तो बड़ी सुखी दिखाई देती है पर यदि इसको यहां से कूच करते हुए देखें तो पता चलता है कि सब रोते हुए जाते हैं एक सो एकत्तर लेंप के प्रकाश में चोर चोरी करता है भक्त भजन करता है पर लेंप चोर को बुरा नहीं कहता भक्त को शाबाशी नहीं देता उसे तो प्रकाश देना है, वो दे रहा है इसी प्रकार प्रमात्मा सब जगह मौजूद है पर उसके सर्वव्यापी होने का लाब तभी होगा जब आप परदा खोल कर अंदर जाएंगे फिर वो आपकी बात सुनेगा आपको प्रेम, प्यार वा शांती प्रदान करेगा जन्मरण का चक्कर मिटा देगा और शब्द के साथ मिला देगा 172 लक्ष सही होने पर थोड़ा सा परिश्रम भी व्यर्थ नहीं जाता 173 अगर नाम की लज़त आ जाए तो जीव जीते जी मुक्त हो जाता है फिर ये नाम की मस्ती में मस्त रहता है ना किसी के साथ कोई जगड़ा ना फसाद 174 गरंत पोतियों को पढ़ना दर्शन शास्त्रों की चर्चा करना तथा प्रार्थना करना पानी को मतने के समान है जिसके मतने से जाग के अलावा कुछ भी नहीं निकल सकता अंदर जाना और शब्द के सारे उपर चड़ना दूद मतने के समान है जिससे प्रभू प्रेम का मक्खन निकलता है 175 जो अंदर की लज़त, स्वाद, मिठास, प्रेम और खुशी है उसका नमूना दुनिया में नहीं है जबान में ताकत नहीं कि उसका बयान कर सके जो अंदर जाता है वो स्वाद लेता है लेकिन बता नहीं सकता ये गूंगे की मिठाई है जिस तरह गूंगे को मिठाई खिला दो तो वो क्या बयान करेगा वो अचरज देश है उसका आनंद भी अचरज है स्वाद परमात्मा अचरज है इसलिए वहाँ चुप रहना पड़ता है